हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग एक एनिम का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है इरेज्ड और उसके मेन कैरेक्टर का नाम है सातोरू फुजिनुमा। तो वो क्या है, बेसिकली एक मांगा राइटर है, लेकिन वो एक pizza की दुकान में काम करता है। तो अब होता क्या है कि वो pizza delivery के लिए निकलता है और रोड पे वो सबको देखते हुए जा रहा होता है, तो उसकी नज़र पड़ती है एक बच्चे पे। वो बच्चा रोड क्रॉस कर रहा होता है, इंतजार कर रहा होता है कि कब ये ट्रैफिक सिग्नल रेड हो और वो रोड को क्रॉस कर ले। वो थोड़ा सा आगे बढ़ता है कि उसके बगल से एक ट्रक निकलता है और फिर उसके सामने एक नीली तितली उड़ती हुई आती है और वो वापस वहीं पहुंच जाता है जहां से वो शुरू करता है और उसे वो बोलता है रिवाइवल। अब वो बच्चे को ध्यान से देखता है और ये रिवाइवल होता कब है, जब कोई एक्सीडेंट होने वाला होता है। तो अब वो रोड पे एकदम चारों तरफ नजर मारता है कि ऐसा क्या अलग है कि जिससे एक्सीडेंट हो सकता है। तो वो देखता है ट्रक की तरफ कि ट्रक का ड्राइवर है वो क्या है, नींद में है। तो वो जाता है उसे उठाता है, लेकिन वो उठता नहीं है, जिस कारण जो सातोरू होता है उसे ट्रक ड्राइवर का जो हैंडल पकड़ के उसे राइट की तरफ मोड़ना पड़ता है, जिसकी वजह से क्या होता है, एक एक्सीडेंट हो जाता है। उस हादसे में कोई मरता नहीं है, लेकिन सातोरू क्या करता है, अपने आप को एक्सीडेंट में शामिल कर लेता है। इसके बाद हमें थोड़ा सा उसका बैक दिखाया जाता है और बैक में हमें दिखाया जाता है कैसे सातोरू लोगों से अलग रहता है, अपने दोस्तों से अलग रहता है। वो शाय टाइप का बंदा है और वो एक ही बड़े बंदे के साथ खेलता है जिसका नाम है यूकी। अब सातोरू को होश आता है तो वहां पे एक उसकी को वर्कर लड़की बैठी होती है जिसका नाम होता है काटागिरी। वो उसे बताती है कि तुमने एक लड़के की जान बचा दी, लेकिन एक्सीडेंट में खुद भी शामिल हो गए और जो ट्रक ड्राइवर था उसकी मौत पहले ही हार्ट अटैक से हो चुकी थी। अब क्या होता है, जो सातोरू होता है वो अपने घर वापस जाता है ठीक ठाक होके, तो उसकी मम्मी वहां पे उसका वेट कर रही होती है। भाई किसी का एक्सीडेंट हुआ तो उसकी मम्मी जरूर आएंगी। तो उसकी मम्मी और सातोरू जाते हैं शॉपिंग के लिए और वहां पे क्या होता है, फिर दोबारा रिवाइवल होता है। और जब रिवाइवल होता है तो अपनी मम्मी से बोलता है, मम्मी आपको ऐसा कुछ लग रहा है यहाँ पे या कुछ ऐसा दिख रहा है जो अजीब है, जो नहीं होना चाहिए। तो उसकी मम्मी को अजीब चीज दिखती है, लेकिन वो सातोरू से बताती नहीं है। इसके बाद क्या होता है, सातोरू एक दुकान में जाता है, एक किताब उठाता है, उसमें पढ़ता है कि उसमें कुछ नाम लिखे होते हैं, कायो हिनाजुकी, आया नाकानिशी, हिरोमी सुगीता। ये वो नाम होते हैं जिनका 15 साल पहले खून हो चुका होता है और पुलिस को पता भी नहीं होता है कि खूनी कौन है। इसके बाद वो थोड़ा सा और सोचता है तो वो अपने बचपन में उसका बैग दिखाया जाता है कैसे ये वो बच्चे का नाम है, ये जो कायो हिनाजुकी, ये उसकी क्लास में पढ़ती थी। वैसे वो उसे जानता नहीं था, लेकिन उसका नाम जानता था कि हाँ ये मेरी क्लास में पढ़ती थी और ये वो लड़की थी जो सबसे कटी कटी रहती थी और पार्क में उसने कई बार उसे अकेले देखा था। इसके बाद क्या होता है, जो उसकी मम्मी होती है सातोरू की, वो अब सोचती है कि मैं उससे थोड़ी बात करूं, मैं उसे बताऊं कि मुझे वहां पे कुछ अलग लगा था। 15 साल पहले जो तुमने बोला था कि यूकी खूनी नहीं है, उसे पता पड़ता है कि जो कायो हिनाजुकी की जो मतलब मर्डर में फंसता कौन है, यूकी फंसता है। उसे बताते हैं कि ये किडनैपर है, ये खूनी है, तो उसे पुलिस उठा के ले जाते हैं। लेकिन जो सातोरू होता है उसे यकीन होता है कि यूकी ने खून नहीं किया होता है। तो उसकी मम्मी उसे फ़ोन करने वाली होती है कि हाँ शायद मुझे तुम्हारी बात माननी चाहिए थी, लेकिन तभी पीछे से एक बंदा आता है और उसकी मम्मी क्या होता है, मर्डर हो जाता है। अब सातोरू जो है पिज़्ज़ा की दुकान से अपने घर वापस जाता है और देखता है उसकी मम्मी पड़ी हुई है ज़मीन में, तो अपनी मम्मी को सीधा करता है और उसका जो मम्मी का ब्लड होता है वो उसके हाथ में लग जाता है। एक बाहर से एक आंटी आती है उसके बर्तन वापस करने के लिए, तो आंटी देखती है कि सातोरू के हाथ में खून लगा हुआ है, तो इसका मतलब मर्डर किसने किया है, सातोरू ने। वहां पे पुलिस आती है, पुलिस सातोरू से पूछती है क्या तुम सातोरू फुजिनुमा हो। उसे वहां पे एक तितली नजर आती है, उसे लगता है यहाँ पे कोई एक्सीडेंट होना होता है, तो वो वहां से भागने की कोशिश करता है और उसके बाद जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने बचपन में होता है। बहुत ही ज़्यादा बड़ा रिवाइवल होता है। अब यहाँ से क्या करता है, उसने कुछ अपने बचपन में गलतियां करी होती, जैसे दोस्तों से कट कट के रहना, लोगों से घुलना मिलना कम, पर लेकिन जब वो अपनी मम्मी को अपने सामने देखता है तो उसकी आंखें नम हो जाती हैं। इसके बाद सातोरू अपने बचपन में पहुंच जाता है, तो वो कोशिश करता है क्या कि मैं फ्यूचर को चेंज कर दूं। अब वो कायो को बचाने की कोशिश करता है कि मैं कायो हिनाजुकी को कैसे बचाऊं। तो अब आप लोग देखोगे कैसे वो अपनी दोस्ती बढ़ाता है, कैसे वो बात करता है उससे। इसके बाद अगर वो काया हिनाजुकी की बचा लेगा तो आया को उसे बचाना है, अगर वो आया को भी बचा लेगा तो उसे हिरोमी को भी बचाना है, इसके बाद अपनी मम्मी को भी बचाना है। अब आप लोग देखोगे कि वो कैसे बचाता है और बचाते बचाते वो खुद भी फंस जाता है। ये एनिम दोस्तों आपको पहले एपिसोड से ही जोड़ लेगा अपने आप से। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, बहुत ज़्यादा सावधान, गुड बाय।